यानि अब चांद से बस चंद कदम की दूरी रह गई है और आने वाला एक एक दिन एक एक घंटा भारत के लिए एहम होने वाला है क्योंकि अगले तीन दिनों के भीतर भारत वो इतिहाद सुचेगा जो पहली बार होगा यह पहली बार होगा जब कोई मून मिशन चांद के दक्षडी दूरू पर लैंड करेगा कैसे होगा यह मुम्किन दिखाते हैं आप बद्ध एक टाद प्रयों के लिए आप ती आपिसएग आप एंप आप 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 विए माउ प्रीजिजिजड़ माउन वक्यूप प्रवाब एविए अप्निए पाव अदभद आव विश्वास निये और कल्बनी है अपनी आखों से इतिहास बनते देखेगी पूरी दुनिया चांद के जिस हिस्से पर कोई नहीं पहुँच पाया वहाँ अब भारत पहुँचेगा चांद के जिस टुकड़े को अभी तक किसी नहीं देखा इस रोद दुनिया को साक्षात दिखाएगा ये मुम्किन होगा चंद्रयान 3 के चांद के दक्षने दुरुव पर सौफ्ट लैंडिंग से जिस स्वक्त चंद्रमा के सता को भारत का चंद्रयान चुएगा उस स्वक्त भारत के आस्मान में भले ही चांद दुबा होगा लेकिन भारत का लैंडर विक्राम चांद पर सूरच जैसे चमाक उठेगा इस रोगे मिशन कंट्रोल रूम में तालियों की गड़गडाहट के पीच चंद्रयान 3 का लैंडर विक्राम चांद के दक्षनी दुरुव पर उत्रेगा इसरो के मताबे चंद्रयान 3 के तीन एहम मकसद हैं विक्राम ब्लैंडर की चांद के दक्षनी सते पर सुरक्षत और सौफ्ट लैंडें दूसरा प्रग्यान रोवर को चांद की सते पर चला कर दिखाना तीसरा विज्ञाने परीक्षन करना तीसरा प्रग्याने टेश। प्रग्यान रिखान पर जुछ प्रग्यान रोवर करद दूसरा विज्ञान प्रग्यान पर चांद की खरना धर्ती से 3,84,000 किलोमेटर की दूरी तै करके चंद्रयान 3 का लैंडर विक्रा चांद के उस दक्षणी द्रोपर पहुँचेगा जो रहस्यों से भरा है दुनिया अब तक चांद के दक्षणी द्रोपर बर्फ ही बर्फ ही वहां कई तरह के प्राक्रितिक संसादन भी हो सकते हैं मगर दुनिया अब तक उसके हकीकत से वाकित नहीं है लेकिना विक्रम लैंडर के साथ गया प्रज्यान डुवर इसे मुमकिन करदेगा प्रग्यान ड्रोवर और विक्रम लैंडर 14 दिन तक चांद के दक्षने द्रोके हर रहसे से बर्दा उठाएंगे अमेरिका के अंतरिक्ष एजेंसी नासा का मानना है कि चांद के दक्षने द्रोका बड़ा हिस्सा ऐसा है जहां सूरज की किरने नहीं पड़ती चांद के इस हिस्से में बड़े-बड़े क्रेटर हैं जिन्हें आम बोल्चाल की भाशा में गढ़ा कहा जाता है ज्यादा तर गड़े ऐसे हैं जहां अर्बू साल से अंधेरा है नासा के मताबित घुप अंधेरे के बीच यहां बर्फ का जमाँ हो सकता है अंदाजा ये भी है कि चांद के दक्षनी द्रोपर अर्बू सालों से पानी बर्फ के रूप में जमाँ हो सकता है जिसके अध्यान से सौध मंडल से जोड़े और भी कई रहस्य खुल सकते हैं